हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel career wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से IEX की। IEX जो कि ऊपर के लेवल से अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है और एक मल्टी बैगर स्टॉक रहा है। तो देखते हैं किस टाइप का इसका सपोर्ट लेवल है और कहां पर ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, तो उसको देखते हैं। तो सबसे पहले देखिए पचास रुपये के आसपास ये स्टॉक जो है काफ़ी टाइम तक ट्रेड करता रहा। तो उसके बाद देखिए कोविड टाइम पर ये स्टॉक जो है चालीस रुपये के आसपास भी पहुंचता हुआ नजर आया, अड़तीस चालीस रुपये। उसके बाद जो स्टॉक के अंदर रफ्तार पकड़ी है तो ये स्टॉक जो है तीन सौ अठारह रुपये के इसने हाई लगाए। तो ये मल्टी बैगर स्टॉक रहा है। अगर पचास रुपये से भी लें तो छः गुना के आसपास स्टॉक ऑलरेडी हो चुका है, बट छः सौ तीन सौ अठारह रुपये के आसपास से स्टॉक जो है वन एटी फोर के आसपास इस टाइम ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अगर स्ट्रेंथ देखें वीकली चार्ट के ऊपर तो थर्टी सेवन के आसपास की है, यानी स्ट्रेंथ काफ़ी कम हो चुकी है। अगर हम यहाँ बात करें तो स्टॉक ने जब सिक्सटी के लेवल को क्रॉस किया था तब इसके अंदर एक अच्छी खासी जो है एक स्ट्रेंथ आई थी और स्टॉक ने अच्छा खासा रिटर्न भी दिया। तो यहाँ पर देखिए स्ट्रेंथ अभी सिक्सटी से काफ़ी कम है, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव एट। तो इसके ऊपर देखते हैं, देखिए स्टॉक जो है इस लाइन के साथ साथ ऊपर जाता हुआ नज़र आ रहा था और एक अच्छे अप ट्रेंड में था स्टॉक। तो यहाँ पर जो है इसका ब्रेकडाउन होता हुआ नजर आया और स्टॉक ने इस लेवल को ब्रेक कर दिया। इस लेवल को ब्रेक करने के बाद देखिए स्टॉक अभी तीसरे वीक से इसी लेवल के नीचे बना हुआ है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल था जो इसने ब्रेक किया है। इसके ऊपर स्टॉक बना रहता है तो स्टॉक धीरे धीरे ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता था, बट अब स्टॉक जो है इसके नीचे ही मेंटेन होना स्टार्ट हो गया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पहली कैंडल बनी, इसको ब्रेक किया, दूसरी कैंडल का हाई देखिए बिल्कुल इसके आसपास है, तीसरी कैंडल का भी हाई इसके आसपास है, क्लोजिंग जो है इसके नीचे ही आती हुई नजर आ रही है। तो सबसे बड़ी बात क्या है, अब जो स्टॉक है इस लाइन, जो पिंक लाइन आप देख रहे हैं, इसके ऊपर सपोर्ट लेना स्टार्ट कर दिया है और ऊपर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है इस लेवल के आसपास। तो इसको देखते हैं डेली चार्ट के ऊपर कैसे दिखाई दे रहा है। तो डेली चार्ट पे देखिए स्टॉक इस टाइप से पूरा का पूरा आपको दिखाई देगा। अब स्टॉक का जो ट्रेंड है, जो एक अप ट्रेंड दिखाई दे रहा था, अब थोड़ा सा डाउन ट्रेंड होता हुआ नज़र आ रहा है। आप देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लेवल इसका जो है बना हुआ था, वहाँ से स्टॉक ने इस लेवल को ब्रेक डाउन किया, आप देख सकते हैं, और उसके बाद स्टॉक ने सपोर्ट लिया है इस लाइन के आसपास। तो इसका जो नीचे का लेवल है 176 के आसपास बिल्कुल नज़र रखिए। 176 को अगर ब्रेक कर देता है तो स्टॉक 162 के लेवल भी दिखा सकता है और इवन 150 और 151 के आसपास भी जा सकता है। तो सबसे पहले आपको नज़र रखनी है नीचे इसी लाइन के ऊपर। अगर इस लाइन को ब्रेक कर देता है तो स्टॉक जो है यानी 176 को ब्रेक करता है तो स्टॉक काफ़ी वीक हो सकता है। अगर बात करें इस लेवल की, देखिए 177 का लेवल इसने यहाँ पर टच किया था और हम बात कर रहे हैं सिर्फ 176 की। 176 के नीचे स्टॉक काफ़ी वीक हो सकता है और नीचे जा सकता है। ऊपर की बात करें तो इस लाइन के ऊपर अगर क्लोजिंग मिलती है तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम स्टॉक पकड़ सकता है। इस लाइन के ऊपर जाने के लिए लगभग 199 का लेवल इसे क्रॉस करना जरूरी है। बट शॉर्ट टर्म की अगर बात करें तो शॉर्ट टर्म में 186 के ऊपर की क्लोजिंग अगर मिलती है तो ये पॉजिटिव सेंटीमेंट हो सकता है इसके लिए। वन, अ, सबसे पहले 186 और देन 194, उसके बाद 199।
तो 199 तक पहुंचने के लिए इसे 186 और 194 दोनों ही लेवल्स ब्रेक करने ज़रूरी हैं और उसके बाद स्टॉक जो है 199 के क्रॉस करता है तो 214 तक के लेवल दिखाता हुआ नजर आ सकता है। बट जब तक स्टॉक 199 के नीचे है तो स्टॉक वीक ही माना जाएगा और स्टॉक जो है 176 के लेवल के ऊपर सपोर्ट ले सकता है। बट अगर 176 को ब्रेक किया तो स्टॉक 162 के लेवल दिखा सकता है। डेली चार्ट पे भी 33 के आसपास की आरएसआई है, यानी यहाँ पर भी स्ट्रेंथ काफ़ी कम है। तो बिल्कुल आप देख सकते हैं इस टाइप से पूरा चार्ट पैटर्न दिखाई देगा। अगर इसे हम टू आवर्स के चार्ट पैटर्न पे देखें तो जैसे मैंने आपको बताया 186 के लेवल को ब्रेक करना इसके लिए काफ़ी ज़रूरी है। तो स्टॉक देखिए दो तीन बार इन लेवल्स के आसपास जरूर गया है बट इसे ब्रेक नहीं कर पाया है। तो यहाँ पर जो है 186 के लेवल को ब्रेक करना काफ़ी ज़रूरी है क्लोजिंग बेस के ऊपर। तो उसके बाद जो स्टॉक जो है 194 के लेवल दिखा सकता है यहाँ तक, और उसके बाद 199 और उसके बाद जो अगर क्रॉस करता है तो 214 के लेवल दिखा सकता है। बट 186 के ऊपर की क्लोजिंग और नीचे 176 के नीचे की क्लोजिंग अगर आती है तो दोनों ही इंपॉर्टेंट है, 186 ऊपर और 176 नीचे। तो इन लेवल्स के ऊपर नज़र रखिए। अगर आप इसमें किसी टाइप की ट्रेडिंग कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस लगा के रखिए। अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो लोअर लेवल का वेट कीजिए, थोड़ा सा कंसोलिडेट होने दीजिए, बेस बनाने दीजिए, उसके बाद ही इसे जो है अकोमुलेट कीजिए। आप देखिए यहाँ पर बिल्कुल क्लियर कट आपको एक रेजिस्टेंस जोन क्रिएट होता हुआ दिखाई दे रहा है और इस लेवल के ऊपर जो है बेस बनाता हुआ नजर आ रहा है। तो इन लेवल्स को बिल्कुल ड्रॉ करके रखिए और जो लेवल्स हैं नोट करके रखिए और लाइंस को ड्रॉ करके रखिए, तभी आप इसमें पैसा बना पाएंगे। Thank you, धन्यवाद।